पृथ्वी बहुत विशाल है, आकाश व्यापक है और अंतरिक्ष अनंत है। भले हमें पृथ्वी के रहस्यमय प्रकृति के बारे में अनेक उत्तर अभी तक ज्ञात नहीं है, फिर भी अंतरिक्ष की अनंतता हमेशा हमें मुग्ध करती है। हम अपने सौर मंडल के बारे में जानना चाहते हैं, ऐसी अन्य प्रणालियों के बारे में जानना चाहते हैं, गैलेक्सी के बारे में और संपूर्ण विश्व के बारे में हम जानना चाहते हैं। तारों का निर्माण। धूल के बादलों से तारों का निर्माण होता है। इन बादलों को निहारिका कहते हैं। गुरुत्वाकर्षण के कारण इनके कणों का निपात होता है। इसके कारण इन बादलों का घनत्व बढ़ जाता है। गैसेस का दबाव बढ़ जाता है। वारंवार होने वाली परस्पर क्रिया के कारण तापमान भी बढ़ता है। इसके कारण ऊर्जा निर्माण होना आरंभ होता है और एक तारे का जन्म होता है। यह तारा हज़ारों सालों तक जलता रहता है क्योंकि उसमें हाइड्रोजन का परमाणु संलयन होता है, जिससे हीलियम निर्माण होता है और तारे को ईंधन प्राप्त होता है। केंद्र से होने वाले ऊर्जा का बहाव तारे के लिए बहुत महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि इससे तारे का अपने ही गुरुत्वाकर्षण के कारण निपात नहीं होता है। बड़ा तारा, हमने चर्चा की किस प्रकार निहारिका के कारण तारे का जन्म होता है। ये एक विशाल तारा हो सकता है या फिर कोई साधारण सा तारा भी हो सकता है। तारे में जो ईंधन होता है, जब वो खत्म हो जाता है, तब तारे का अपने आप में निपात शुरू हो जाता है और वो अधिक गर्म होना शुरू हो जाता है। परंतु केंद्र के बाहर अभी भी हाइड्रोजन होता है। इस कारण संलयन होता रहता है और उष्ण अर्थात गर्म केंद्र बाहरी सतह को धकेलता रहता है। इस प्रकार तारा फैलता है और बढ़कर लाल राक्षसी तारा या लाल महाराक्षसी बन जाता है। ये उसके आकार पर निर्भर होता है। सामान्य तारा श्वेत बटु बनता है। बहुत सालों के बाद हमारा सूर्य भी एक सफ़ेद श्वेत बटु बन जाएगा। एक विशालकाय तारा बड़े विस्फोट के बाद मृत हो जाता है। इसे अतिदीप्त तारा कहते हैं। अतिदीप्त तारों में तारे के केंद्र का निपात होता है और फिर उसमें विस्फोट होता है। यदि निपात होने वाला केंद्र हमारे सूर्य से तीन गुना अधिक वजनदार है तो वह तारा न्यूट्रॉन तारा निर्माण करता है। केंद्र में प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन्स का एकत्रीकरण होता है, जिससे न्यूट्रॉन का निर्माण होता है। इसी कारण ये घटना घटती है। यदि केंद्र तीन सौर वस्तुमान से अधिक भारी है, तब उसका बहुत अधिक गुरुत्वाकर्षण के साथ निपात कृष्ण विवर में होता है। हमारी गैलेक्सी हमारी गैलेक्सी मिल्की वे, जिसे आकाशगंगा या क्षीर मार्ग कहा जाता है, इसका व्यास एक लाख पचास हज़ार से दो लाख प्रकाश वर्ष इतना है और इसमें सौ से चार सौ बिलियन तारे हैं और सौ बिलियन से अधिक ग्रह हैं। आकाश दर्शन। चलिए, अब हम कुछ मूलगामी संकल्पनाओं के बारे में समझते हैं, जो आकाश दर्शन से पहले जानना महत्वपूर्ण है। आकाश से पृथ्वी एक अर्धगोल की तरह दिखती है। वो रेखा जहाँ पर हम आकाश को ज़मीन के साथ मिलता हुआ देखते हैं, उसे क्षितिज कहते हैं। इसी कारण जब हम अपने चारों ओर गोल घूमते हैं, तब हम गोलाकार क्षितिज देख सकते हैं। क्षितिज इस आभासी गोल को दो भागों में बांटता है, तारे और ग्रह। हमें इस काल्पनिक गोल में घूमते हुए नज़र आते हैं। इस गोल को खगोल कहते हैं। चलिए अब हम खगोल से संबंधित कुछ संकल्पनाओं को समझते हैं। एक, ऊर्ध्व बिंदु, ज़ेनिथ। जब आप गोल के एकदम बीचों बीच खड़े होते हैं, तब वो बिंदु जो बिल्कुल आपके सिर के ऊपर होता है, उसे ऊर्ध्व बिंदु कहते हैं। दो, अधः बिंदु। आपके बिल्कुल नीचे जो बिंदु होता है, उसे अधः बिंदु कहते हैं। तीन, खगोलीय ध्रुव। यदि हम पृथ्वी के आवर्तन का अक्ष बढ़ाएँ तो हमें खगोलीय उत्तर और दक्षिण ध्रुव प्राप्त होते हैं। चार, ध्रुव वृत्त। वो बड़ा सा वृत्त जो दोनों खगोलीय ध्रुव और निरीक्षक के ऊर्ध्व बिंदु और अधः बिंदु से होकर गुजरता है, उसे ध्रुव वृत्त कहते हैं। पाँच, खगोलीय विषुवृत्त। वो वृत्त जो हमें पृथ्वी के विषुववृत्त के विस्तार से प्राप्त होता है, उसे खगोलीय विषुववृत्त कहते हैं। छह, पृथ्वी एक पथ में सूर्य की परिक्रमा लगाती है, इसे आयनिक वृत्त कहते हैं। तारामंडल। जब हम रात के समय आकाश की ओर देखते हैं, तब हम हज़ारों तारों को देख सकते हैं। खगोलविद अनेक वर्षों से इन तारों का अध्ययन करते आ रहे हैं और इन्हें इन तारों के विभिन्न समूह दिखाई दिए हैं। ये समूह भिन्न भिन्न आकार के थे। इससे इन्हें ढूंढना और उनके बारे में अध्ययन करना आसान हो गया। पाश्चिमात्य खगोलविदों ने खगोलीय वृत्त को 88 तारामंडलों में विभाजित किया। प्राचीन खगोलविदों ने बारह राशियों तथा उनके चिन्हों के बारे में सोचा। हमारे भारतीय खगोलविदों ने 27 नक्षत्रों की कल्पना को सामने रखा। राशि तारामंडल। इस तारामंडल में दीर्घवृत्त या अंडाकार वृत्त को 12 समान भागों में बांटा गया है। हर एक भाग को राशि कहा जाता है। राशि तारामंडल के नाम इस प्रकार में हैं: मेष, वृषभ, मिथुन, कर्क, सिंह, कन्या, तुला, वृश्चिक, धनु, मकर, कुंभ और मीन। केंद्र से हर राशि तारामंडल 30 डिग्री तक फैला होता है। चंद्र भी पृथ्वी के इर्द गिर्द उसकी एक परिक्रमा 27.3 दिनों में पूर्ण करता है।
हर दिन चंद्र जिस हिस्से से होकर गुजरता है, उसे नक्षत्र कहा जाता है। यदि हम 360 डिग्री को 27 समान भागों में विभाजित करें तो हर भाग 13 डिग्री 20 मिनट का होगा। हर नक्षत्र में तेजस्वी दिखने वाला तारा होता है, जिसे योग तारा कहा जाता है। चलिए इन तारामंडलों के बारे में थोड़ी अधिक जानकारी प्राप्त करते हैं। एक, सप्तऋषि। ये उन तारों का समूह है जो एक पूंछ वाले पतंग के आकार में होते हैं। अंग्रेजी में इन्हें ग्रेट बेयर भी कहा जाता है। चिन्हित दोनों तारे सूचक तारे कहलाते हैं, क्योंकि वे ध्रुव तारे की ओर निर्देश करते हैं। दो, शर्मिष्ठा तारामंडल। ये पाँच तारों का समूह है जो अंग्रेजी भाषा के एम या फिर डब्ल्यू की तरह दिखता है। तीसरे और चौथे तारे को जोड़ती हुई दंडवत द्विभाजक ध्रुव तारे की ओर निर्देश करती है। तारों के बारे में अध्ययन करते समय ध्रुव तारा बहुत महत्वपूर्ण होता है क्योंकि उसका स्थान निश्चित होता है, जो पृथ्वी की आवर्तन के अक्ष के बिल्कुल ऊपर होता है। इसी कारण ये बहुत योग्य संदर्भ बिंदु जैसा कार्य करता है। मृग नक्षत्र, ये जनवरी से मार्च तक दिखता है। आकाश में इसे ढूंढना बहुत आसान होता है। अंग्रेजी में इसे ओरियन और हंटर भी कहा जाता है। इसका ये नाम ग्रीक पौराणिक कथाओं से आया है। ओरियन के बड़ा शिकारी था जो ये सोचता था कि वो दुनिया के सारे प्राणियों को मार डालेगा। माता पृथ्वी को ये बात पसंद नहीं आई और उसके मृत्यु के बाद उसे आकाश में रखा गया। चार, वृश्चिक। ये तारामंडल 10 से 12 तारों से बना है। इसका सबसे तेजस्वी तारा ज्येष्ठा है। ये तो खगोल शास्त्र का आरंभ मात्र है। जैसे जैसे आप इसके बारे में अधिक अध्ययन करेंगे, उतना ही निरीक्षण में आपको आनंद मिलेगा। इसीलिए निरीक्षण करते रहे और सीखते रहें। हमारी गैलेक्सी हमारी गैलेक्सी मिल्की वे, जिसे आकाशगंगा या क्षीर मार्ग कहा जाता है, इसका व्यास एक लाख पचास हजार से दो लाख प्रकाश वर्ष इतना है और इसमें 100 से 400 बिलियन तारे हैं और 100 बिलियन से अधिक ग्रह हैं। प्राचीन खगोलविदों ने 12 राशियों तथा उनके चिन्हों के बारे में सोचा। हमारे भारतीय खगोलविदों ने 27 नक्षत्रों की कल्पना को सामने रखा। राशि तारामंडल के नाम इस प्रकार में हैं: मेष, वृषभ, मिथुन, कर्क, सिंह, कन्या, तुला, वृश्चिक, धनु, मकर, कुंभ और मीन।